जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमें अपने घर को साफ़ रखना चाहिए। घर हमारा अच्छा दिखे, इसलिए हमें घर को साफ़ रखना बहुत ज़रूरी होता है। आज मैं आपके साथ ऐसा वीडियो शेयर करने जा रही हूँ जिसे आप सभी लोग देखकर बहुत खुश हो जाएँगे, क्योंकि ये आपकी साफ़ सफ़ाई करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो ये वीडियो अगर आपको ज़रा सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Hello everyone, welcome back to my channel easy recipe with Maher. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको दो इस तरह की बड़ी बोतल की ज़रूरत होगी, जो वाइट वाली आती है ना, उसको भी आप ले सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि अब क्या करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, इसके ढक्कन को निकाल देना है और जो नीचे वाला ये सिरा दिख रहा है इसको बिल्कुल गोल गोल कट कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर है ना थोड़ा सा चाकू लगा लिया है। चाकू लगाने के बाद आप इसको आराम से कट कर सकते हैं, मतलब थोड़ा सा गर्म करके चाकू लगा लेंगे ना तो वो जगह बन जाएगी, जिससे आराम से इसमें कैंची भी चली जाएगी और फिर आराम से आप इसे गोल गोल काट सकेंगे। चाकू से काटेंगे आप फिर भी कट जाएगा, लेकिन इससे थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया और अब आप मेरे पास जो दूसरी बोतल देख रहे हैं ना, इसे भी हमें इसी तरह से कट कर लेना है। इसे भी मैंने सेम तरीके से कट कर लिया है और जो रैपर वगैरह लगा होता है ना, उसे भी हमें निकाल देना है। तो मैंने रैपर पहले ही से निकाल दिया है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कि मैं इसे कैसे कट कर रही हूँ, ठीक है ना। नीचे से हमें कट करना है, जहाँ से हमने बोतल को काटा है ना वहीं से हमें कट करना है। बहुत ही बढ़िया चीज़ है, अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो सालों साल आप इसे चलाएंगे और बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल ऐसे ही कैसे ये बना रहता है। तो यहाँ पर मैंने इसे बीच-बीच में काट लिया है, जिससे मुझे इसे काटने में आसानी होगी। तो इस तरह से आप इस बोतल के तीन या चार टुकड़े कर लीजिएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा इसे ऊपर तक नहीं कट करना है, जहाँ तक बस ये सीज़र जा रही है ना वहीं तक, ठीक है ना, बस वहीं तक जहाँ तक निशान बना रहता है बस वहीं तक हमें इसे कट करना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से तीन या चार पार्ट में आपको इसे इस तरह से कट करना है। और फिर इसके बाद हमें इसको जो पतला पतला जो पट्टियाँ होती हैं ना, बिल्कुल पतली पतली सी, छोटी छोटी सी, बिल्कुल पतली पतली सी होती है ना, बिल्कुल वैसे ही हमें इसे कट करना है। और अगर आपको बिल्कुल घना घना चाहिए ना तो इसकी बिल्कुल पतली पतली सी पट्टियाँ काटिएगा, बिल्कुल आराम से बैठ के आप इसकी पतली पतली पट्टियाँ काट लीजिएगा। थोड़ा सा टाइम लगता है ना, लेकिन अगर आपको थोड़ी सी मोटी चाहिए तो आप मोटी भी काट सकती हैं। देखिए मैंने फ़िलहाल इसको ऐसा काटा है।
आपको दिख रहा होगा अच्छे से। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से आपको कट कर लेना है। तो अगर आपको मोटी चाहिए तो आप मोटी भी काट सकती हैं। देखिए, मैंने फ़िलहाल इसको ऐसे काटा है और इसी तरह से पूरी बोतल को हमें कट कर लेना है। आप आराम से बैठिएगा और धीरे धीरे से इसे कट कर लीजिएगा। ये देखिए, मैंने पूरी बोतल को इस तरह से कट कर लिया है। तो सेम इसी तरह से हमें दूसरी बोतल को भी कट कर लेना है। इसी तरह से छोटी छोटी पट्टियाँ काटते चली जाइएगा। तो ये लीजिए, दोनों बोतल को मैंने कट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये बनकर तैयार हो गई हैं और देखने में आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही हैं। तो सेम ऐसे ही काटने के बाद हम क्या करेंगे ना, एक बोतल को ऊपर से कट कर लेंगे। एक को हम ऊपर से कट कर लेंगे और दूसरी जो है उसे ऐसे ही छोड़ देंगे, है ना। तो जैसे मैंने नीचे निशान बनाया था ना, उसी तरह से मैंने ऊपर भी पहले निशान बना लिया था और धीरे धीरे से गोल गोल कट कर लेना है। तो ध्यान रखिएगा इसे बिल्कुल गोल गोल कट करना है। तो देखिए यहाँ पर ये मेरी बोतल कट हो गई है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ इसे कैसे फिट करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ना, मैं भी बना रही थी तो मुझे भी समझ नहीं आ रहा था। तो यहाँ पर आप देखिएगा जो कटी हुई बोतल है ना, उसमें इस तरह से हमें हाथ डालना है और जो हमारी पूरी बोतल है ना, उसे इस तरह से पकड़ के हमें क्या करना है, खींच लेना है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि जो कटी हुई बोतल है उसको मैंने इस पूरी बोतल में किस तरह से फिट करा है। तो ये देखिए मैंने इसे किस तरह से फिट करा है। आप चाहें तो इसमें जो फेविक्विक आता है पाँच रुपए वाला, वो इसमें लगाकर इसको चिपका लें, जिससे कि ये और भी मजबूत हो जाएगा और निकलेगा नहीं। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह का डंडा ले लिया है। कोई भी आप डंडा ले सकते हैं, घर पे पड़े पाइप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास पाइप पड़ा हुआ था बेकार, वही मैंने ले लिया है। तो आपको इसे ऐसे फिट कर लेना है, लेकिन ये मेरा डंडा ढीला है तो मैं इसका भी जुगाड़ आपको बताती हूँ।
और अगर आपका डंडा फिट हो तो बहुत बढ़िया, वरना आप इस तरह से ले लीजिए एक रबड़ बैंड और इसके सिरे पे रबड़ बैंड लगा दीजिए इस तरह से फोल्ड करते हुए। आप थोड़ी बड़ी और मोटी रबड़ बैंड ले लीजिएगा, जिससे क्या होगा ना, ये डंडा इस बोतल से बाहर नहीं निकलेगा और बिल्कुल फिट हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ, ये देखिए यहाँ पर ये फिट हो चुका है।
अब यहाँ पर मैंने बोतल के बाहर की तरफ भी रबड़ बैंड लगा लिया। जिस तरह से हमने अंदर की तरफ लगाया है ना, उसी तरह से बाहर की तरफ भी रबड़ बैंड लगा लिया है, जिससे कि ये बिल्कुल फिट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको ये भी दिखा देती हूँ ना कि किस तरह से इसे यूज़ करना है। तो आपको जितना भी लंबा डंडा लेना है ना, आप उतना लंबा डंडा ले लीजिएगा। तो जहाँ पर जाले लगे होते हैं ना मकड़ी के, ज़्यादातर किनारों पर ही मकड़ी के जाले लगे होते हैं, तो आप इस तरह से इसे घुमा दीजिएगा। और जब आप बोतल को इस तरह से घुमा देंगे ना, तो जो जाले लगे होते हैं मकड़ी के, वो सारे के सारे जाले आपकी बोतल के अंदर लिपट जाएंगे। पंखे के ऊपर जो डस्ट जमा हो जाती है ना, आप उसे भी इससे साफ़ कर सकते हैं।
तो इस तरह से आपके पैसे की भी बचत हो जाएगी और आपके घर पर जो बोतल पड़ी होती है ना, उसका भी रीयूज़ हो जाएगा। तो ये देखिए, आप देख ही पा रहे होंगे ना, थोड़ा बहुत जो जाला आया है ना, उसे मैं आपको दिखा देती हूँ। तो कितना भी ज़्यादा जाला हो, कितनी भी ज़्यादा धूल हो, कितनी भी गंदगी हो, एक बार इसे घुमाइए और अपने घर को चकाचक कर लीजिए। और अच्छे से जाला साफ़ करने के बाद आप क्या कीजिए, इस पर पानी डालिए और अच्छे से इसे साफ़ करिए और साफ़ करने के बाद इसे रख दीजिए। और दोबारा से फिर से ये रीयूज़ करने के लिए तैयार है। और अगर आपको ये पसंद है तो ज़रूर से बनाइएगा। और कैसा लगा मेरा ये जुगाड़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आप मेरे चैनल पर जाकर और भी बहुत से अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स देख सकते हैं। तो तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए जुगाड़ू टिप्स के साथ। Okay bye, thanks for watching.